नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारी एजुकेशन क्लास में, जिसका नाम है Technical Father और मैं हूं आपके साथ दीपक चौहान। तो स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को, और आज का जो लेक्चर है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप Injection moulding machine पर ऑपरेटर का काम करते हो तो आज का लेक्चर आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वो आप लोगों को पूरा देखना चाहिए। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, जितनी भी हमारी video आती हैं अगर आप उनके पीडीएफ नोट्स बने बनाए लेना चाहते हो तो आप इस पर कॉन्टैक्ट करके हमसे ले भी सकते हो। और बेस्ट है कि अगर आप नोट्स बनाते हो अपनी डायरी वगैरह में तो अच्छा है, लेकिन अगर नहीं बनाते हो तो वो हमसे आप बने बनाए ले सकते हो। और जितनी भी video हमारी आती है अगर आपने वो नहीं देखी है तो Technical Father की प्लेलिस्ट है, आप वहाँ पर जाकर उन्हें देख सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को। और आज जैसा कि आप जानते हो कि आज दो अक्टूबर है, यानी कि गांधी जयंती है, और आप सभी को Technical Father चैनल की तरफ से गांधी जयंती की बहुत बहुत शुभकामनाएं, हार्दिक बधाइयाँ। तो चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। पहला हम क्वेश्चन, एक ही क्वेश्चन हम आज देखने वाले हैं और उस क्वेश्चन के दस पॉइंटों में हम आंसर करने वाले हैं, देखने वाले हैं। सबसे पहला ये क्वेश्चन है, injection moulding machine, injection moulding machine पर जो काम करने के लिए ऑपरेटर को किन बातों का ध्यान रखना आवश्यक होता है। अगर आप भी ऑपरेटर हो, चाहे सुपरवाइजर हो, चाहे इंजीनियर हो, क्योंकि आप सोचोगे कि हम ऑपरेटर नहीं हैं तो हमें इस video का या फिर इन इंस्ट्रक्शन का क्या फ़ायदा है, लेकिन अगर आप सुपरवाइजर हो, इंजीनियर हो, इन शिफ्ट इंचार्ज हो, तो आप जो ऑपरेटर है उसे आप गाइड कर सकते हो इसके अनुसार। हो सकता है तो इन दस पॉइंटों को आप लिखकर एक प्रिंट मशीन से निकालकर आप मशीन पर भी लगा सकते हो, ताकि जो ऑपरेटर है वो उसे फॉलो कर सके। पहला पॉइंट देखते हैं, Injection moulding machine को चलाने वाला जो ऑपरेटर होता है उसके लिए आवश्यक है कि ऑपरेटर को अपनी मशीन पर साफ सफाई का पूरा पूरा ध्यान रखना चाहिए, जो फाइव एस के अंदर भी आता है। ठीक है, अगर आपने फाइव एस वाली video नहीं देखी है तो वो भी आप हमारे चैनल पर देख सकते हो, वो भी वहाँ पर चैनल पर बनी हुई video डाली हुई है, जिससे मशीन और उसके चारों ओर सफाई हो सके और इसके परिणाम स्वरूप रिजेक्शन को कम किया जा सके। अब साफ सफाई से क्या हो सकता है, आप एग्जाम्पल के द्वारा समझ लीजिए। मान लो कि अगर आपने अपनी मशीन की साफ़ सफाई नहीं की है और वहाँ पर क्या है कि कोई मेटल का टुकड़ा पड़ा हुआ है और वो जो मेटल का टुकड़ा है वो गलती से अगर आपके बैरल में चला जाता है, जैसे ही आप मटेरियल फीड करते हो, फिल करते हो अपने होपर के अंदर, और वो जो मटीरियल मेटल का टुकड़ा है वो बैरल के अंदर चला गया, तो वो क्या होगा, वो बैरल को डैमेज कर देगा। डैमेज जब बैरल होगा तो क्या होगा, प्रोडक्शन रुक जाएगा, मेंटेनेंस वर्क करेगा उस पर। तो जितने देर प्रोडक्शन रुकेगा तो उसका क्या होगा, जो कंपनी है उसका नुकसान हो जाएगा क्योंकि प्रोडक्शन रुकेगा, और मशीन को भी नुकसान पहुंचेगा क्योंकि मेंटेनेंस उस पर वर्क कर रहा है, जो चीज़ डैमेज होगी वो उसे रिन्यू करेगा, उसे दोबारा वो लगाएगा तो फिर क्या हो जाएगा, उसका नुकसान होगा मशीन का भी। और प्रोडक्शन के दौरान रिजेक्शन की प्रॉब्लम भी लंबे समय तक बनी रहेगी। जो चीज़ डैमेज हुई है, अगर वो ज़्यादा डैमेज नहीं हुई है तो हम क्या करते हैं, उसे दोबारा वैसे ही जो प्रोडक्शन है वो करने लगते हैं। लेकिन वैसे ही प्रोडक्शन और जो वो डैमेज हो रही है उसके बाद जो प्रोडक्शन करते हैं वो कहीं ना कहीं हमारा जो पार्ट है उस जिसमें प्रॉब्लम आने लगती है। तो उससे बेहतर इतनी सारी प्रॉब्लम आपकी मशीन में ना आए, आपके प्रोडक्शन में ना आए, उससे बेहतर है कि आप अपनी मशीन पर साफ सफाई रखें और कोई भी जिसका आप लोगों को ज़रूरत मशीन पर उस सामान की नहीं है, वो कोई भी मेटल का टुकड़ा हो चाहे और कोई भी सामान हो, उसे आप मशीन से बिल्कुल दूर रखें, मशीन के पास ना रखें। सेकंड देखते हैं, इंजेक्शन मोल्डिंग का जो सेफ्टी गार्ड है वो हमेशा वर्किंग कंडीशन में होना चाहिए। अगर जितनी भी जो सेफ्टी होती है आप लोगों को बताई जाती है, आप लोगों से फॉलो करने के लिए कहा जाता है, वो आप लोगों को फॉलो करनी चाहिए। अगर सेफ्टी नहीं है तो आप लोगों को मशीन नहीं चलानी चाहिए, क्योंकि सेफ्टी इज़ द फर्स्ट है। जो सेफ्टी होती है वो बेस्ट पॉलिसी होती है और आप लोगों को उसे फर्स्ट प्रायोरिटी देनी चाहिए। थर्ड देखते हैं, ऑपरेटर को कभी भी किसी भी हालत में सेफ्टी गार्ड के बगैर काम करने की परमिशन नहीं मिलनी चाहिए। कई कंपनियां होती हैं जिन्हें हम लाला छाप कंपनियां भी बोलते हैं, तो उसमें क्या होता है, उन्हें मतलब नहीं होता कि सेफ्टी क्या है, उन्हें मतलब नहीं होता कि ऑपरेटर किस जोखिम के साथ वर्क कर रहा है, उन्हें मतलब नहीं होता कि उनकी मशीन में प्रॉब्लम आ रही है, क्या हो रहा है। उनका सिर्फ एक मतलब होता है कि उनका प्रोडक्शन ज़्यादा निकलना चाहिए और ज़्यादा पास होना चाहिए। उन्हें बाकी चीज़ों से क्या फाइव एस है, क्या आई एस ओ कहता है, उन्हें उन चीज़ों से मतलब नहीं होता है। तो आप लोगों को, अगर आप लोग भी ऐसी कंपनी में काम करते हो तो आप लोगों को सेफ्टी का पूरा पूरा ध्यान रखना है और जिनकी भी कंपनी है, कंपनी के ओनर हैं, एमडी है, उनको भी ध्यान रखना चाहिए कि सेफ्टी जो होती है वो फर्स्ट प्रायोरिटी में रखनी चाहिए, क्योंकि जब आपके ऑपरेटर, आपके वर्कर ही सही तरीके से काम नहीं कर पाएंगे, मन से काम नहीं कर पाएंगे, तो आप लोगों की कंपनी भी आगे नहीं बढ़ पाएगी। फोर्थ देखते हैं, मोल्ड से अगर आप स्क्रू निकाल रहे हो, रनर निकाल रहे हो, या शॉर्ट शॉर्ट का जो पीस आप लोगों का फंस गया है या फ्लैश का पीस फंसा हुआ है, अगर मोल्ड से आप उसे निकालना चाहते हो तो कोई भी जो हार्ड मेटल है आप उसका यूज़ बिल्कुल भी ना करें। सॉफ्ट धातु जैसे ब्रेस रोड, जो कांसे की रोड आती है, आप लोगों ने येलो कलर की देखी होगी, उसका ही प्रयोग करें, क्योंकि जब हम मेटल पर कोई भी हार्ड धातु की जो भी हार्ड मेटल की जो रोड होगी, अगर आप उससे निकालते हो तो वो क्या कर देती है, वो कैविटी को डैमेज कर देती है या कोर को डैमेज कर देती है। कंप्लीटली हमारा जो मोल्ड होता है वो कहीं ना कहीं से डैमेज हो जाता है और वो जहाँ से डैमेज होता है वो प्रॉब्लम हमारे पार्ट पर साफ दिखाई देती है। तो इसलिए इस चीज़ का आप लोगों को ध्यान रखना है कि ब्रेस रोड का ही इस्तेमाल आप लोगों को करना है पार्ट मोल्ड से निकालने के लिए।
फिफ्थ पॉइंट देखते हैं, स्क्रू रनर और रिजेक्शन वस्तु। जो आप लोग क्या करते हो, प्रोडक्शन निकालते हो, प्रोडक्शन का जो पार्ट आप लोगों का बन का आता, आता है तो उसमें कुछ ऐसे जो पार्ट हैं वो भी आते हैं, जैसे रनर है, स्क्रू है, जिनकी आप लोगों को आवश्यकता नहीं होती है पार्ट के साथ, तो आप उन्हें क्या करते हो, उन्हें कटिंग करके अलग रखते हो। कुछ पार्ट जो डैमेज हो जाते हैं या कुछ पार्ट फ्लैश वगैरह की प्रॉब्लम के द्वारा रिजेक्शन हो जाता है, उन पार्टों को आप क्या करें, एक साफ सुथरे डब्बे या फिर बैग में साफ हाथों से ही डालें। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है कि आप हम ऐसा ऐसा हमें क्यों करना चाहिए, उसका कारण ये होता है कि अगर आपने क्या किया, इन्हें गंदे हाथों से या फिर गंदे बैग में, डस्ट वाले बैग में अगर डाल देते हो और फिर से क्या होता है, इसका जो रिसाइकलिंग होती है यानी कि ग्राइंडिंग होती है और कटने के बाद मटेरियल फिर से डाला जाता है, तो उसमें ब्लैक स्पॉट वगैरह की प्रॉब्लम हमारे सामने आती है। तो हमें क्या करना चाहिए, बिल्कुल साफ़ सुथरे डिब्बे में और बैग में इसे साफ़ हाथों से ही डालना चाहिए, ताकि इसे जब आप ग्राइंडर करके फिर से चलाओ तो वो प्रॉब्लम ब्लैक स्पॉट की ना आए। सिक्स पॉइंट देखते हैं, हॉपर का ढक्कन हमेशा बंद रखें, क्योंकि हॉपर जब आप देखते हो, कभी भी आप मोल्डिंग प्लांट में देखना कि उसमें क्या होता है, डस्ट उड़ती रहती है। ठीक है, तो अगर आपका हॉपर है उसका ढक्कन खुला हुआ है तो क्या होता है कि वो जो डस्ट है वो मटेरियल हमारा उसे एब्जॉर्ब कर लेता है और वो डस्ट हमारे जो बैरल है उसमें चली जाती है और ब्लैक स्पॉट की प्रॉब्लम बढ़ जाती है। अगर आप भी ब्लैक स्पॉट की प्रॉब्लम से परेशान हो तो आप हॉपर के ढक्कन को हमेशा बंद करके रखें। और जो मैंने ये जो फिफ्थ पॉइंट बताया था कि साफ बैग में साफ हाथों से ही आप लोगों को रिजेक्शन को रखना चाहिए, तो आप लोगों की जो प्रॉब्लम है ब्लैक स्पॉट की वो कई हद तक कम हो जाएगी और आपका जो प्रोडक्शन है वो बढ़ेगा। जब आप हॉपर में प्लास्टिक मटेरियल डालने के बाद जो बैग में, जो बैग होता है उसमें मटेरियल आपने हॉपर को भर दिया, लेकिन उसके बावजूद भी उस बैग में मटेरियल कुछ बच गया, तो हम लोग क्या करते हैं, उसे उठाकर रख देते हैं और वो खुला ही पड़ा रहता है। और जैसे जैसे आप क्या करते हो, स्क्रैप होती है, जैसे ही आप पार्ट की फिनिशिंग करते हो तो कुछ स्प्रे जो स्क्रैप है वो कटती है, फ्लैश कटता है, तो वो छोटे-छोटे जो माइनर माइनर से जो पार्ट होते हैं, स्क्रैच होती है, स्क्रैप होती है, वो जो मटेरियल होता है उस बैग के अंदर जाता रहता है और वो फिर से क्या कर देता है, प्रॉब्लम कर देता है आपके पार्ट में। तो इसलिए आप लोगों को जो वो बैग है उसे आप लोगों को बंद करके ही मशीन के पास में रखना चाहिए। आठ पॉइंट देखते हैं, स्टोर में आप क्या करते हो, स्टोर से आप प्लास्टिक मटेरियल लेकर आते हो, ठीक है, तो कोशिश करें कि स्टोर से जब आप मटेरियल लो तो कम से कम चार से पाँच घंटे पहले ही प्रोडक्शन में उस मटेरियल के जो बैग हैं उन्हें लाकर रख लें। इससे क्या होगा, इसलिए आपने को देखा होगा कि जो स्टोर होता है उसका टेम्परेचर और जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट होता है, प्रोडक्शन होता है, तो उसका जो टेम्परेचर होता है वो बिल्कुल डिफरेंट होता है। यानी कि जो प्रोडक्शन है उसका टेम्परेचर ज़्यादा होता है और जो स्टोर है उसका टेम्परेचर कम होता है। और जहाँ पर टेम्परेचर कम होगा वहाँ पर जो है नमी ज़्यादा होगी, मॉइस्चर ज़्यादा होगी, और जब मॉइस्चर ज़्यादा होगी तो हमारा जो मटेरियल होगा उसमें नमी आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए अगर आप लोगों को कोई पार्ट बनाना है, उसके लिए मटेरियल लेना है, तो कम से कम जितने भी बैग आप लोगों को चाहिए वो चार से पाँच घंटे पहले ही स्टोर से निकलवा लें और अपने प्रोडक्शन हॉल में लाकर रख लेने चाहिए, ताकि तापमान बढ़ने के कारण अब जो मॉइस्चर है उसकी प्रॉब्लम आप लोगों को ना आए। नाइन पॉइंट देखते हैं, हॉपर में डालने से पहले मटेरियल को प्री हीट कर लें। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आपका मटेरियल पीसी है या आपका पम्मा है, पीवीसी है, कई सारे मटेरियल हैं जो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करते हैं, पानी को सोखते हैं, तो उन्हें प्री हीट चलाने से पहले प्री हीट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, नहीं तो सिल्वर मार्क की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आती है और आप परेशान हो जाओगे और फिर से आप लोगों के तीन चार घंटे बर्बाद होंगे। तो इसलिए आप लोगों को मटेरियल की प्रॉपर्टी के अनुसार ही आप लोगों को प्री हीटिंग पहले ही कर लेनी चाहिए। टेन पॉइंट देखते हैं, हॉपर में प्लास्टिक मटेरियल को डालने बैग पहले डालने से पहले बैग के ऊपर डस्ट को आप जैसे ही प्लास्टिक मटेरियल का जो बैग होगा 25 केजी का, आप उसे लेकर आते हो तो क्या होता है उसके ऊपर डस्ट लगी होती है और हम क्या करते हैं उस बैग को फाड़ते हैं, फाड़ने के बाद में हॉपर में डालते हैं और फिर ऊपर से उसे झाड़ भी देते हैं और वो जो उसके ऊपर डस्ट होती है वो सारी हॉपर में चली जाती है और ब्लैक स्पॉट की प्रॉब्लम बहुत बड़ी मात्रा में आती है। तो आप लोगों को क्या करना चाहिए, जो डस्ट होती है एक गीला कपड़ा लो और उस गीले कपड़े को डस्ट जो बैग है उसके ऊपर फिरा दो, ताकि वो जो डस्ट होगी वो सारी गीले कपड़े पर चिपक जाएगी और आपका जो बैग है वो बिल्कुल साफ हो जाएगा। और उसके बाद ही आप लोगों को क्या करना चाहिए, मटीरियल को हॉपर में डालना चाहिए। ग्यारह पॉइंट देखते हैं, मटेरियल बैग पर लगाए गए कार्ड, यानी कि अगर आपकी मशीन पर कोई प्रोसेसिंग पैरामीटर लगा हुआ है, ग्रेड लगा हुआ है, कलर के इंस्ट्रक्शन आप लोगों को दिए गए हैं वहाँ पर, साइकिल टाइम, जो भी इंस्ट्रक्शन आप लोगों को मशीन पर दिए होते हैं आपके सीनियर के द्वारा, ऑपरेटर को उनका पालन करना चाहिए, क्योंकि ऑपरेटर को बहुत सारी चीज़ों का नहीं पता होता है। इसलिए आप लोग अगर ऑपरेटर हो तो बिना पूछे, बिना अपने सीनियर के पूछे कोई भी मशीन में ऐसा काम ना करें जिसकी वजह से आप लोगों को भी नुकसान हो सकता है और मशीन को भी नुकसान हो सकता है और प्रोडक्शन रुक सकता है। अगर आप लोगों को कोई जानकारी चाहिए, आप लोगों का सीनियर आता है तो आप लोग उससे क्वेश्चन कर सकते हो कि आप लोगों ने इसमें क्या किया है, क्या कैसे किया है, आप उससे पूछ सकते हो। और जिस चीज़ का आप लोगों को नहीं पता है उसे आप बिल्कुल ना छुएं, ठीक है। उसे जानने की कोशिश ज़रूर करें लेकिन उसे छुएं ना, क्योंकि वो आप लोगों की हेल्थ के लिए वो डेंजर हो सकती है, उससे आपको नुकसान हो सकता है।
तो आज की जो video है वो हमें यहीं पर रोकनी पड़ेगी। और अगर ये video आप लोगों को पसंद आई है तो उसे लाइक ज़रूर कर दें, अपने दोस्तों को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें ताकि आने वाली जितनी भी video हमारी होती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। और ये जो हमारी पीडीएफ है ये आप देख रहे हो, सारे पॉइंट हैं। अगर आप ऐसे ही सारी जितनी भी हमारी video आती है उनके पीडीएफ नोट्स लेना चाहते हो तो आप लोग हमें इस व्हाट्सअप नंबर पर रजिस्ट्रेशन कराकर ले भी सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, दीजिए हमें इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।